जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपके अपने चैनल neeta Vikram में आपका स्वागत करती हूँ। आज दीपावली के आखिरी दिन पे भाई दूज पर्व की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। माँ लक्ष्मी के नाम का जयकारा अवश्य लगाएं। कमेंट सेक्शन में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखिए। आपकी रक्षा माँ लक्ष्मी स्वयं करेंगी, घर को धन धान्य सुख सौभाग्य से भर देंगी। भाई दूज पर्व का विशेष मुहूर्त क्या है, बहनों को अपने भाई का तिलक टीका किस समय पे करना है जिससे कि बहन और भाई दोनों को ही लाभ होगा। साथ ही साथ इस दिन पे एक दिया आपको अवश्य लगाना है, वह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। इस दिए के लगाने से आपके घर की रक्षा होती है और घर में धन धान्य सुख सौभाग्य बढ़ता है। दीपावली के आखिरी दिन को हम सभी भाई दूज का दिन बोलते हैं। इसके पीछे एक रोचक कहानी है जिसके अनुसार यमुना जी अपने भाई यम का पूजन इस दिन पे करती हैं और इस प्रकार माना जाता है इस दिन पे जो भी बहनें अपने भाई का तिलक पूजन इत्यादि करती हैं उन्हें यम का भय नहीं होता। यम यानी कष्ट, मृत्यु, किसी भी प्रकार का अरिष्ट अनिष्ट, इस तरह से यम को सनातन धर्म में माना जाता है। इसलिए हमें इस दिन पे यम देव को प्रसन्न करने के लिए शाम के समय एक दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। इस दिन पे पूजा पाठ का विशेष मुहूर्त, विधि इत्यादि की जानकारी मैं आपको बता देती हूँ। 16 नवंबर 2020 की तारीख सोमवार का दिन है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है। तिथि का प्रारंभ 16 नवंबर सुबह 7 बजे के आसपास होगा और इस तिथि की समाप्ति 17 नवंबर मध्य रात्रि तीन बज के चालीस मिनट पे होगी। यम द्वितीया का पर्व बहुत ही शुभ पर्व होता है। इस दिन पर हम सभी व्रत रखते हैं और अपने भाई का तिलक अथवा टीका करते हैं। द्वितीया के पर्व पे सुबह के समय जल्दी उठ के चंद्रमा का दर्शन करने से आपको सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। जीवन में यदि कोई कष्ट इत्यादि चल रहे हैं तो सुबह के समय उठ के चंद्रमा का दर्शन करिए और उसी समय अपने इष्ट के मंत्रों का जाप अवश्य करिए। जिन भी देवी देवता का आप पूजन अर्चन करते हैं उनका जाप अवश्य करना चाहिए। इसके बाद शरीर पे तिल का तेल लगाना चाहिए और स्नान करना चाहिए। ऐसा करने से आपका शरीर हष्ट-पुष्ट होता है। शरीर में यदि कोई रोग बाधा इत्यादि होते हैं तो उसका समाधान शीघ्र मिलता है।
आपको स्नान करने के बाद अपने देवी देवता का तिलक पूजन वंदन करना चाहिए। भाई दूज के दिन तिलक करने से सब प्रकार से रक्षा होती है। जिसका हम तिलक करते हैं वह हमारी रक्षा करते हैं। तो इस दिन पे यदि आप नियमित पूजा नहीं भी करते हैं तो भी अपने घर के पूजा मंदिर में अपने देवी देवता का तिलक अवश्य करिए, उन्हें कुछ मिष्ठान भोग ज़रूर अर्पित करिए। सोमवार का दिन है, भोलेनाथ शिवजी पे जल ज़रूर चढ़ाइए, क्योंकि भोलेनाथ इस पूरे संसार के संहार कारक देव हैं। हर प्रकार के रोगों से भगवान भोलेनाथ हमारी रक्षा करते हैं। भाई दूज के दिन बहनों को अपने भाइयों को अपने घर भोजन पे बुलाना चाहिए। ऐसा करने से भाई की दीर्घ आयु होती है और भाई के जीवन की रक्षा होती है। सभी तरह के कष्टों का नाश होता है और बहन भाई के सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है। आपको मैं भाई दूज के तिलक का शुभ मुहूर्त बता रही हूँ। भाई दूज के तिलक का शुभ मुहूर्त दिन के समय होता है। दिन के समय सभी बहनों को अपने भाई का तिलक वंदन करना चाहिए। एक बज के नौ मिनट से लेके तीन बज के आठ मिनट तक आप दिन में अपने भाई को तिलक लगाएंगी तो यह सबसे शुभ समय है। इसके अलावा लोग अपनी सुविधा के अनुसार दिन के किसी भी समय तिलक वंदन कर सकते हैं, परंतु जो पूजा के विशेष मुहूर्त होते हैं उन समयों में यदि भाई अपनी बहन से तिलक करवाता है तो इसका लाभ भाई और बहन दोनों को होता है। जीवन में सुख सौभाग्य आता है, कष्टों का नाश हो जाता है। आप सभी को एक बजे से लेके तीन बजे के बीच में भाई दूज का यह त्यौहार मनाना है। एक पूजा की थाली तैयार कर लें, उसमें एक देसी घी का दीपक रख लें, थोड़े से चावल, रोली, थोड़ी सी मिठाई और बहन को अपने ढेर सारे प्यार के साथ अपने भाई के सर पे रूमाल रख के हाथ में एक नारियल दे के इस दिन पे भाई का तिलक करना चाहिए। यदि आपके भाई का विवाह हो चुका है तो उनके साथ उनके परिवार जैसे कि आपकी भाभी, उनके बच्चों इत्यादि सभी का तिलक वंदन करना चाहिए। एक तरह से आप अपने भाई का मान सम्मान करते हैं, उन्हें प्यार करते हैं और इस प्रकार से उनका पूजन अर्चन करते हैं तो इससे आपके रिश्ते अच्छे होते हैं, जिसके कारण आपके जीवन में आपके कई ग्रह आपको शुभ फल देते हैं और आप तरक्की करते हैं। इस प्रकार से बहनों को अपने भाई का तिलक वंदन करना चाहिए और जब भी बहन तिलक करे उस समय पे भाई को अपनी बहन के लिए कुछ ना कुछ पैसे, गिफ्ट जो भी आप उचित समझें ज़रूर देना चाहिए। और आप अपनी यथास्थिति अपनी बहनों का आदर सत्कार, उनका मान सम्मान करने के लिए उन्हें यह गिफ्ट अवश्य दें।
ऐसा मत सोचें कि आपकी बहनें आपके लिए बोझ हैं और यह गिफ्ट देना आपके लिए एक तरह का ज़बरदस्ती है। यह आपका प्यार है और इस रिश्ते के प्रति समर्पण है कि आप अपनी बहन को इस दिन पे कोई ना कोई गिफ्ट ज़रूर दें। अब हम बात कर लेते हैं भाई दूज के दिन लगाए जाने वाले विशेष दिए के बारे में। शाम के समय जब अंधकार छाने लगता है तब सभी ग्रहों में प्रकाश करा जाता है, इसके लिए हम लाइट जलाते हैं। परंतु भाई दूज के दिन आप अपने घर में जब भी उजाला करने के लिए शाम में लाइटें जलाएं, उसके पहले आपको एक चौमुखा दिया बनाना है। ये दिया आप आटे का बना सकते हैं, मिट्टी का बना सकते हैं। मिट्टी के कोई पुराने दिए हैं आप उनसे भी इस उपाय को कर सकते हैं। एक आप दिया ले लें, उसमें दो बाती क्रॉस करके रख लें, वो एकदम चौमुखे दिए का रूप ले लेगा। और यह चौमुखा दिया आपको अपने घर के बाहर ले जाके रख देना है। यह आप अपने घर के जो मेन डोर है उसके बाहर किसी भी तरफ पे रख सकते हैं। चौमुखे दिए का विशेष उपाय आपके जीवन को कैसे बदलता है ये मैं आपको बता देती हूँ। जिस तरह से चौमुखा दिया हमारे जीवन में चारों दिशाओं से आने वाली नेगेटिविटी को या अंधकार को कम कर देता है, और चौमुखा दिया जिन घर में शाम के समय जलता है उस घर की रक्षा स्वयं हनुमान जी महाराज करते हैं। हर प्रकार के कष्टों का नाश करते हैं, जीवन में सुख सौभाग्य देते हैं। और यह चौमुखा दिया यम को भी प्रसन्न करता है। किसी के जीवन में जो भी कष्ट होता है उसे यम यातनाओं से संबंध में जाना जाता है। आप अपने जीवन में यम यातनाओं को दूर करने के लिए अर्थात कष्टों को दूर करने के लिए इस दिए को जब जलाते हैं तो यम भगवान इससे प्रसन्न होते हैं और नाना प्रकार के आपके दुखों का हरण करके आपके जीवन में सुख सौभाग्य दे देते हैं।
आज के दिन की एक रोचक कथा मैं आपको जाते जाते अवश्य सुनाना चाहती हूँ। यम भगवान हमेशा मनुष्यों को उनके कर्मों का दंड देने के लिए उद्धत रहते हैं। इस कार्य के चलते यमदेव को कभी भी अपनी बहन से मिलने का मौका नहीं मिलता था, जिसके कारण उनकी बहन उनसे बहुत ही क्रोधित हो गई। इतनी क्रोधित हो गई कि अब उन्होंने यम भगवान से बात करना और मिलना जुलना भी छोड़ दिया। तब अपनी बहन की मना स्थिति को जानते हुए यम भगवान ने एक दिन अपनी बहन के घर जाने का निश्चय किया और इसके बाद भाई दूज अथवा यम द्वितीया के दिन पे वह अपनी बहन के घर गए। उसके घर जाकर उन्होंने भोजन करा, उसे तोहफे दिए।
ऐसा करने से उनकी बहन बहुत ही प्रसन्न हुई। और जैसा कि आप जानते हैं, इस दिन यम भगवान अपनी बहन यमुना जी के घर जाते हैं तो वह मनुष्यों को किसी प्रकार की यातनाएं नहीं देते हैं। इसलिए इस दिन यम भगवान का शुक्रिया करने के लिए हम सभी को यम का दीपक जलाना चाहिए और अपने घर के सभी लोगों के सुख सौभाग्य की कामना करनी चाहिए। आप सबके जीवन में भी सदैव सुख सौभाग्य रहे, सभी कष्टों का नाश हो और आप सब तरक्की करें। ऐसी कामना के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। यदि आप neeta Vikram चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और बाद में बनी हुई घंटी अथवा बेल के आइकन को प्रेस करिए। आज का वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, अपने परिवार और मित्रों के साथ इस प्रकार की जानकारी अवश्य बांटते रहिए, जिससे आपके जीवन में सुख सौभाग्य के दिए जगमगाते रहें। आगे आने वाले वीडियो में हम बात करने वाले हैं आंवला नवमी के बारे में और तुलसी विवाह के बारे में। इसी प्रकार neeta Vikram चैनल से जुड़े रहिए और ज्ञानवर्धक जानकारी प्राप्त करते रहिए। जय माता रानी, आप सब प्रसन्न रहें और सदैव खुश रहें।